हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study one o one पर और मैं हूँ दिव्या वर्मा। दोस्तों, हम लोग pahadi shaili पढ़ रहे थे, जिसमें हमने एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया था और वो टॉपिक था बसोहली शैली। आज हम लोग पढ़ेंगे guler shaili के बारे में, ये भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ताकि मैं जैसे ही नेक्स्ट वीडियोस अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाए और जाकर तुरंत वीडियो देख सकें। और दोस्तों, हम आपकी सहायता करने के लिए टेलीग्राम चैनल पर भी उपलब्ध हैं, तो आप चाहें तो हमें वहां भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी। ज्वाइन करने का कोई भी पैसा नहीं है, फ्री में आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पर आप हमसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। अगर आपके कोई डाउट वगैरह हैं तो वहीं पर क्लियर किए जाएंगे। और बाकी वहां पर टीजीटी पीजीटी से संबंधित क्विज़ भी चलाई जा रही हैं। तो चलिए फिर guler shaili को पढ़ना स्टार्ट करते हैं।
guler shaili, guler shaili को पढ़ने से पहले यहाँ पर देखिए छह भागों में इसे विभाजित किया गया है, ठीक है। एक एक करके सारे पॉइंट हम लोग समझते हुए पढ़ेंगे। तो पहला पॉइंट है यहाँ पर स्थापना, गुलेर की स्थापना कैसे हुई, किस राजा ने की। फिर हम लोग दूसरा पॉइंट देखेंगे ऐतिहासिक पीठिका, ठीक है, गुलेर का क्या इतिहास रहा है। और फिर तीसरा पॉइंट है guler shaili के प्रमुख चित्रकार, guler shaili में कौन-कौन से चित्रकारों ने यहाँ पर कार्य किया है। और फिर चौथा पॉइंट देखेंगे प्रमुख विषय, यानी कि चित्रकारों ने जो चित्र बनाए हैं उनका विषय क्या रहा है। फिर पांचवा पॉइंट देखेंगे प्रमुख चित्र, यहाँ पर कौन-कौन से चित्र बनाए गए। और छठा या फिर लास्ट पॉइंट यहाँ पर हम लोग देखेंगे guler shaili की क्या विशेषताएं रही हैं, ठीक है, guler shaili की विशेषताएं हम लोग लास्ट में देखेंगे। इसलिए आप लोगों को वीडियो पर लास्ट तक बने रहना है, क्योंकि विशेषताएं जो होती हैं किसी भी शैली की वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, परीक्षा में पूछी भी जाती हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग स्थापना देखते हैं। पहाड़ी चित्र शैलियों को रंग रूप देने वाली शैली गुलेर ही थी। कांगड़ा कलम गुलेर का ही विकसित रूप है। कांगड़ा शैली अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो कांगड़ा कलम जो है वो गुलेर का ही विकसित रूप है, ठीक है। 1415 ईस्वी में गुलेर राज्य की स्थापना राजा हरिचंद ने की थी, ठीक है। गुलेर राज्य की स्थापना किसने की थी? राजा हरिचंद ने। और कैसे की थी वो एक जान लेते हैं। हरिचंद के बारे में एक कहानी है, चलिए समझ लेते हैं उसे। जो राजा हरिचंद थे ये शिकार करने जाते हैं, ठीक है, और वहाँ पर ये अपने साथियों से बिछड़ जाते हैं और जंगल में एक कुएं में जाकर ये गिर जाते हैं, ठीक है। फिर ये वहीं पे पड़े रहते हैं और लोग जितने इनके साथ में गए होते हैं वो सारे वापस आ जाते हैं। सभी को यही लगता है कि राजा हरिचंद की मृत्यु हो गई है या फिर किसी जानवर ने इन्हें खा लिया है। फिर राजा हरिचंद का जो छोटा भाई होता है वो गद्दी पर बैठ जाता है, क्योंकि गद्दी को खाली छोड़ना सही नहीं रहता है, ठीक है। गद्दी पर वो बैठ जाता है। फिर कुछ समय बाद जो राजा हरिचंद होते हैं, इनको राज जो जहाँ पर ये कुआं होता है, जहाँ पर ये गिरे होते हैं, वहाँ से कुछ राहगीर निकलते हैं और इन्हें देखते हैं वहाँ पड़ा हुआ, तो कुएं से इनको बाहर निकालते हैं। फिर राजा कांगड़ा पुनः वापस लौट आते हैं, ठीक है। ये राजा जो हरिचंद होते हैं ये कांगड़ा के राजा होते हैं, ठीक है। कांगड़ा ये वापस आ जाते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि इनके राज्य में जो इनका जो भाई है वो राजगद्दी पर बैठ चुका है, तो ये फिर उस गद्दी पर नहीं बैठते हैं और एक नए राज्य की नींव डालते हैं, ठीक है। एक नए राज्य की नींव डालते हैं जिसका नाम ये क्या रखते हैं, गुलेर, ठीक है। तो इस तरीके से गुलेर की स्थापना होती है। चलिए आगे देखते हैं ऐतिहासिक पीठिका। गुलेर के राजा मान सिंह, जिनका समय था 1635 से 1661, इनके समय तक कला विलास शिथिल रही। शाहजहां ने मान सिंह को अफगानी चीते की उपाधि प्रदान की। तभी से यहाँ के राजा अपने नाम के आगे चंद्र के स्थान पर सिंह लगाने लगे, ठीक है। देखिए, शाहजहां ने मान सिंह को, मान सिंह राजा थे, उनको अफगानी चीते की उपाधि प्रदान की, जिससे क्या हुआ, यहाँ के जो राजा थे वो अपने नाम के, जो नाम के अंत में चंद्र लगाते थे उसके स्थान पर सिंह लगाने लगे, ठीक है। अभी हम लोगों ने पढ़ा था राजा हरिचंद, तो ये चंद लगाते थे नाम के अंत में, ठीक है। तो फिर बाद में क्या हुआ, जब मान सिंह को अफगानी चीते की उपाधि प्रदान कर दी गई, तब यहाँ के जितने भी इनके बाद के राजा हुए हैं, मान सिंह से लेकर इनके बाद के, वो सारे अपने नाम के अंत में सिंह लगाने लगे, ठीक है। राजा दिलीप सिंह, जिनका समय था सोलह सौ पंचानवे से 1730, राजा गोवर्धन जिनका समय था 1730 से 1773, और प्रकाश चंद जिनका समय था 1773 से 1790। इन राजाओं ने राजनैतिक दूरदर्शिता का परिचय दिया। गोवर्धन चंद के समय में गुलेर शैली अपने चरमोत्कर्ष को प्राप्त होती है, ठीक है। इस पॉइंट को आप लोग ध्यान रखिएगा। जो राजा गोवर्धन चंद यहाँ पर होते हैं, उनके समय में गुलेर शैली अपने चरमोत्कर्ष को प्राप्त होती है, ठीक है। इनके समय में घोड़ों के चित्र तथा रागमाला वाले चित्र बड़े महत्वपूर्ण हैं। राजा गोवर्धन चंद के समय में घोड़ों के चित्र और रागमाला वाले जो चित्र हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, याद रखिएगा इस पॉइंट को भी आप लोग। चलिए आगे देखते हैं। इस समय गुलेर कलम उठान की ओर थी और चित्र निर्माण का एक सिलसिला जारी हो गया था, ठीक है। राजा गोवर्धन चंद के समय में यहाँ पर बहुत सारे चित्र बनने लगे थे, तभी तो इनके समय का जो इनका समय था वो चरमोत्कर्ष कहलाता है, ठीक है। बहुत अच्छे अच्छे और बहुत ज़्यादा चित्र राजा गोवर्धन चंद के समय में बने हैं।
राजा गोवर्धन चंद की एक रानी जम्मू से थी, अतः जम्मू व शरणार्थी मुगल कलाकारों को गुलेर भा गया। यहाँ पर भागवत पुराण व गीत गोविंद से संबंधित चित्र बने हैं, ठीक है। भागवत पुराण और गीत गोविंद से संबंधित चित्र यहाँ पर बने हैं, यानी कि गुलेर में, ठीक है। इन चित्रों में कृष्ण गोपियों को आलिंगन में लेते हुए, बहुत इंपॉर्टेंट ये जो चित्र है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, प्रसिद्ध चित्र है, ठीक है। राजा प्रकाश चंद गुलेर चित्र शैली को कोई उपलब्धि ना दे सके, ठीक है। राजा प्रकाश चंद जो थे वो गुलेर चित्र शैली को कोई उपलब्धि नहीं दे सके, बल्कि कला के प्रति उपेक्षा बनाए रखे। इनके समय तक राजनैतिक संतुलन बदलने लगा था। गुलेर का इतिहास हमें दिलीप रजनी नामक ग्रंथ में मिलता है। इस पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। गुलेर का इतिहास हमें दिलीप रजनी नामक ग्रंथ में मिलता है। प्रसिद्ध कला समीक्षक कार्ल खांडालवाला ने गुलेर को पूर्व कांगड़ा शैली कहा है, ठीक है। प्रसिद्ध कला समीक्षक कौन थे? कार्ल खांडालवाला ने गुलेर को पूर्व कांगड़ा शैली कहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं प्रमुख विषय। गुलेर के कौन-कौन से प्रमुख विषय थे? तो यहाँ पर गीत गोविंद से संबंधित चित्र बनाए जाते थे, रामायण से संबंधित चित्र बनाए जाते थे, भागवत पुराण, रागमाला, ठीक है, ये यहाँ के प्रमुख विषय हैं, ठीक है, इन्हीं से संबंधित यहाँ पर चित्र बनाए जाते थे। चलिए आगे देखते हैं गुलेर शैली के प्रमुख चित्रकार। तो यहाँ पर कौन-कौन से चित्रकार कार्य करते थे? नयन सुख, मानक, निक्का, पंच, ठीक है, ये चार यहाँ के प्रमुख चित्रकार हैं। चलिए आगे देखते हैं प्रमुख चित्र। गुलेर में कौन-कौन से चित्र बनाए गए, उनमें से कुछ प्रमुख चित्र हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं। तो पहला चित्र कौन सा है? राजा विक्रम सिंह हाथी पर बैठे हुए। दूसरा चित्र है पंद्रह भुजी देवी का चित्र, जिनके मस्तक पर श्री गुलेर लिखा है, ठीक है। यहाँ पर एक पंद्रह भुजी देवी बनाई गई हैं, यानी कि एक देवी बनाई गई है, उनके पंद्रह भुजाएं अंकित की गई हैं, पंद्रह हाथ बनाए गए हैं और उन देवी के मस्तक पर क्या लिखा है? श्री गुलेर, ठीक है। कृष्ण गोपियों को आलिंगन में लेते हुए, सिकरे के साथ महिला, सिकरा एक पक्षी होता है, ठीक है, उसके साथ में महिला चित्रित की गई है। घोड़ों एवं घुड़सवारी के चित्र, भारत भरत राम की, भारत यहाँ पे हो गया, सॉरी यहाँ पे भरत होगा, ठीक है, भरत राम की चरण पादुकाओं की पूजा करते हुए, ठीक है, ये सारे यहाँ के महत्वपूर्ण चित्र हैं। चलिए आगे देखते हैं गुलेर शैली की विशेषताएं। गुलेर में दरबारी एवं अंतापुर के चित्र प्रमुखता से बनाए गए हैं। गुलेर में दरबारी चित्र बनाए गए हैं, यानी कि जो राजा का दरबार होता था, जहाँ पे मंत्री लोग बैठते थे, उसके चित्र बनाए गए हैं। अंतापुर यानी कि जहाँ पर रानियाँ रहती थी, ठीक है, जहाँ पर रानियाँ रहती थी उसे कहते हैं अंतापुर। तो यहाँ पर दरबारी चित्र और अंतापुर के चित्र बनाए गए हैं। गोल पहाड़ियों एवं कदली वृक्षों का अंकन गुलेर शैली में किया गया है। यहाँ पर जो पहाड़ियाँ बनाई गई हैं वो गोल बनाई गई हैं और कदली वृक्षों का अंकन किया गया है। कदली यानी कि केले के वृक्षों को यहाँ पर अंकन किया गया है।
यहाँ पर घुड़सवारी व रामायण से संबंधित चित्र प्रमुखता से बनाए गए हैं। तो गुलेर शैली में प्रमुख रूप से घुड़सवारी और रामायण से संबंधित चित्र देखने को मिलते हैं। गुलेर शैली का चरमोत्कर्ष कांगड़ा शैली में होता है। अब गुलेर शैली कंप्लीट होने के बाद हम लोग पढ़ेंगे कांगड़ा शैली। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, गुलेर शैली का चरमोत्कर्ष हमें कांगड़ा शैली में दिखाई देता है। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने साथियों के साथ में इसे शेयर भी कीजिएगा। दोस्तों हमारे साथ जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।